कलेक्ट्रेट में हूँ और बात होगी विकास के मुद्दों पर। लोकसभा चुनाव है और लोकसभा चुनाव में लेकर मतदाताओं ने क्या सोचा है और राजनीति की बात होती है या विकास की बात करते हैं सुशील पांडे कांत से। जी कांत जी, क्या लग रहा है इस बलिया को क्या चाहिए था जो नहीं मिला?
हाँ बताइए। बलिया को जो चाहिए था उसमें से कुछ भी नहीं मिला। ये बलिया का दुर्भाग्य है, क्योंकि ये शहर बोला जाता है ना, आकि जब ए, अब तो हम लोग टहल रहे हैं कि चमन में जब बाहर नहीं थी तो लहू हमने दिया और बाहर आई तो कहते हो कि हम पहचानते नहीं हैं। तो जब देश को आज़ादी लेनी थी तो सबसे अधिक बलिदान बलिया ने दिया, लेकिन उस बहे हुए खून का हिसाब बलिया के लोग मांग रहे हैं, हमारे बलिदान का हिसाब हम मांग रहे हैं, लेकिन अब तक बलिया को नहीं मिला और देश का को आज़ाद हुए इतने बरस हो गया। बलिया में ना एक मेडिकल कॉलेज है, बलिया में ना एक फैक्ट्री है। बलिया की सड़कें आप देख लीजिए, एक विश्वविद्यालय की मांग थी, वो भी अखिलेश यादव की सरकार में विश्वविद्यालय बन गया, तो उस विश्वविद्यालय की भी स्थिति जर्जर है, क्योंकि उसके बाद से उस विश्वविद्यालय को एक पैसा मिला नहीं। अभी अगर जोर की बारिश होती है तो विश्वविद्यालय पानी में डूब जाता है। मैं दलगत बात अभी नहीं कह रहा हूँ, लेकिन ये सही है कि बलिया को जो चाहिए था, यहाँ का हॉस्पिटल देखिए, रेफरल हॉस्पिटल बन गया है। अगर थोड़ा भी किसी को चोट लगता है तो सीधे आप जाइए, यहाँ से मऊ जाइए, बनारस जाइए, जबकि मऊ हमसे बाद में जनपद बना है, उसके बाद भी हम मऊ जाते हैं अपना इलाज कराने के लिए। कोई यहाँ मतलब सुविधा नहीं है। बाढ़ आती है तो आप देखते हैं कि हमारे जनपद की एक, एक बहुत बड़ा हिस्सा सड़क पर अपनी ज़िंदगी जीने के लिए मजबूर हो जाता है। तो हम लोगों को इन सब समस्याओं से निजात चाहिए, यही है।
जी डम्पू जी, आप भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग करते हैं, कुछ कहेंगे?
जी एकदम कहेंगे। अभी हमारे मित्र सुशील पांडे कान जी ने जिन जिन प्रश्नों को उठाया है, क्रमवार मैं उनसे जवाब देना चाहता हूँ। पहले तो विकास की सबसे बड़ी बात है कि आज तक बलिया में जो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट आया है साढ़े छः हज़ार करोड़ का ग्रीन एक्सप्रेस एक्सप्रेसवे जो लोकसभा क्षेत्र बलिया से गुजर के जाता है, लोकसभा बलिया तक ही हुआ है। तो ये सबसे बड़ा प्रोजेक्ट भारतीय जनता पार्टी की सरकार में आई। हॉस्पिटल में जाकर देखेंगे तो ultrasound, digital ultrasound, CT scan और वेंटिलेटर की सुविधा भारतीय जनता पार्टी की सरकार में आई है। इसके अलावा जिस चंद्रशेखर यूनिवर्सिटी की ये बात कर रहे हैं, इन्होंने केवल शिलान्यास किया था और आज उस पर 200 करोड़ रुपए खर्च हो रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हो रही है। इसके अलावा बिजली की सुविधा जो सरकार चौदह के पहले क्या बिजली थी और आज 24 घंटे बिजली मिल रही है, वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुई। इसके अलावा तमाम ऐसे कार्यक्रम, ऐसे कार्य हुए हैं। अभी बलिया से आरा को जोड़ने वाला रेल का जो रूट है उसका डीपीआर पास हो चुका है, डीपीआर बन चुका है।
और रोज़गार की जहाँ तक बात करते हैं, पहले देखिए, पहले विकास से केवल इसी आकलन नहीं होता है। पहले रोज़गार के नाम पर जो भ्रष्टाचार होते थे और जिस तरीके से अन्य सरकारों में रोज़गार को लखनऊ में बेचा जाता था, ईमानदारी के साथ नौकरियाँ दी जा रही हैं। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी के सरकार में गरीबों का देखिए, पच्चीस करोड़ गरीब आज गरीबी रेखा से ऊपर उठ गए ये यूनो यूनाइटेड नेशन का ये ये आंकड़ा है। और उसमें सबसे बड़ी बात है कि गरीबों को मुफ़्त राशन दिया जा रहा है जो उनके जीवन को आगे बढ़ा रहा है। गरीबों को मुफ़्त इलाज दिया जा रहा है जो उनके जीवन में सुधार कर रहा है। और गरीबों को मुफ़्त मुफ़्त आवास दिया जा रहा है जो इसके पहले पैंसठ साल की सरकार ने नहीं किया, वो आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हो रहा है। और नरेंद्र मोदी जी की सरकार में नरेंद्र मोदी जी पिछले दस सालों में जितना काम किए हैं, इसके पहले जितने भी कांग्रेस और उनके संपर्की सरकार रही है, उन्होंने कुछ नहीं किया, ये ये सारी जनता कह रही है।
जी जी बाबू राय से बात करते हैं जी।
मुद्दे हमारे स्थानीय होने चाहिए उम्मीदवार हमारा स्थानीय है उम, उम, उम्मीदवार उम्मीदवार हमारे स्थानीय हैं उम्मीदवार हमारे स्थान उम्मीदवार हमारे स्थानीय हैं और मुद्दे हमारे स्थानीय होने चाहिए। देश के मुद्दे अलग हैं बलिया के मुद्दे अलग हैं। बलिया देश से अलग है अगर अलग नहीं रहता तो विकास से इतना दूर नहीं होता। और खैर हमारी मांग है कि सरकार को जैसे सांसद विधायकों को जैसे पेंशन मिलती है ओपीएस मिलता है वैसे राजकीय कर्मचारियों को और सहायता प्राप्त शिक्षकों और उनके कर्मचारियों को सबको ओपीएस का लाभ मिलना चाहिए। उसमें हमारे पुलिस विभाग और तमाम राज्य के जितने भी नए हैं 2005 के बाद से जितने नियुक्त कर्मचारी हैं उनके लिए ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। सरकार को ये करना चाहिए इस पर सरकार को सोचना चाहिए।
जी और किसी कुछ कहना है? बबुआ जी कुछ कहेंगे? सोच आप कुछ जब कह रहे थे मैं आप कह रहे प्रवक्ता के हिसाब से जिन्होंने बताया क्या सही बताया?
अब सुनिए, भारतीय जनता पार्टी के लोग इतने भक्त हो गए हैं कि आज सूर्य भी निकला है तो मोदी की वजह से निकला है, नहीं तो सूर्य भगवान नहीं निकलते, इन लोगों के नज़र में यही है, ठीक ना। आज जो हो रहा है क्या तो ये मोदी कर रहे हैं। अब तो हमको डर है कुछ दिन के बाद अगर इन लोगों के घर में बच्चा पैदा हो तो ये लोग ना कह दें कि मोदी जी की वजह से हो रहा है। इसलिए देखिए बलिया हम पहले बताए कि बिल्कुल विकास में पीछे, आप भी बलिया के रहने वाले हैं। यहाँ से जो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं, सत्रह बरस से कभी भाजपा में कभी सपा में इधर से उधर मतलब कूद करके सांसद हैं। सत्रह बरस में अगर पाँच लाख रुपया पाँच करोड़ के हिसाब से जोड़ा जाए तो पचासी करोड़ हो रहा है। पचा उन पचासी करोड़ रुपए में से एक नाली तक बलिया में नीरज शेखर के नाम पर नहीं बना है। नीरज शेखर जी स्वयं में सशंकित हैं, भारतीय जनता पार्टी स्वयं में डरी हुई है आकि हम ये चुनाव नहीं जीत रहे हैं, इसीलिए नीरज शेखर जी राज्यसभा से अभी तक इस्तीफा नहीं दिए हैं। उनको पद पे रहने की बीमारी है।
समाजवादी पार्टी से चुनाव हारे थे, माननीय मुलायम सिंह यादव उनको तुरंत राज्यसभा में भेजे थे। जब 2007 में वो चुनाव लड़े थे, 2006-7 में, तो मुलायम सिंह यादव का पूरा परिवार और पूरी समाजवादी पार्टी, यहाँ बहुजन समाज पार्टी की सरकार थी उस समय, इनके लिए बलिया में पंद्रह दिन तक कैंप करके और इनको चुनाव लड़ाया गया था। जब इनके पिताजी मरे थे, जो हमारे राजनीतिक गुरु श्रद्धेय चंद्रशेखर जी, तो ये देश के जितने राष्ट्रीय नेता थे सबके घर गए थे कि हम चुनाव लड़ने जा रहे हैं बलिया में। भाजपा के नेताओं के पास भी गए थे। भारतीय जनता पार्टी के लोग इनसे कहे कि अगर आप हमारे दल से लड़ेंगे तब तो ठीक है, अगर दूसरे दल से लड़ेंगे तो हम अपना उम्मीदवार देंगे। जब नेताजी मुलायम सिंह यादव के यहाँ आप ये गए तो कहे कि तुम निर्दल भी लड़ोगे नीरज तो मैं अपने पुत्र की तरह तुम्हारे साथ रहूँगा। और कांग्रेस पार्टी यहाँ उम्मीदवार उस उपचुनाव में नहीं दी और यही भारतीय जनता पार्टी इनके खिलाफ उम्मीदवार दिया और बलिया की जनता ने उस भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को मात्र दस हज़ार के आसपास उनको वोट मिला था पूरे लोकसभा में, और वो जो निवर्तमान सांसद हैं उन्हीं को टिकट मिला था। तो इनको पद पे रहना चाहिए, सपा से रहें, भाजपा से रहें, बसपा से रहें, आम आदमी पार्टी से रहें, कम्युनिस्ट पार्टी से रहें, इनको किसी तरह से संसद में रहना चाहिए। और जो संसद के रूप में विकास के लिए पैसा और जो संसद के रूप में जो सुविधाएं दी जाती है जनसेवा के लिए, वो जनता तक न पहुंचे, यह उनके सोच में है। क्योंकि अगर ये सत्रह साल रहते हैं तो क्यों नहीं मंच से खड़ा होकर के कह रहे हैं कि हमको हमारे इस काम के आधार पर दीजिए। भगवान के नाम पर भीख तो भीख मंगा मांगता है, कर्मों के आधार पर मजदूर मांगता है कि हम काम किए हमको मजदूरी दीजिए, और भीख मांगा जाता है तो कहता है कि भगवान के नाम पे दे दीजिए, और मजदूर कहता है कि हम आपके घर फौड़ा चलाए हैं, हम आपके घर मजदूरी किए हैं, हम परिश्रम किए हैं। नेता कहता है कि हम आपके यहाँ टंकी लगवाए हैं, हॉस्पिटल बनवाए हैं, स्कूल बनवाए हैं, इसके नाम पे हमको वोट दीजिए। और भीख मांगा कहता है कि हम भगवान, हम भगवान के नाम पर हमको वोट, वोट दे दीजिए। और दूसरा दुर्भाग्य आकि भृगु बाबा को आप भी जानते हैं, बलिया का हर बच्चा जब बोलना सीखता है और सड़क पे आना सीखता है तो सबसे पहले भृगु बाबा की जय बोलता है। और ये बलिया का दुर्भाग्य है आखिर जो इतने दिनों से बलिया का नेतृत्व किया है और बलिया का नेता रहा है, वो अपने मुंह से अपने नामांकन दिन मंच पर कहता है आकि मैं पचपन बरस में पहली बार भृगु बाबा की जय बोल रहा हूँ। ये बलिया का अपमान नहीं है तो क्या है? हिं-, पूरे हिंदुस्तान में ये पहली ऐसी जगह है जहाँ ब्रह्मापुत्र भृगु मुनि की हम लोग पूजा करते हैं और उनका मंदिर है। और वो व्यक्ति कहते हैं कि हम भृगु बाबा जब पंद्रह पचपन बरस में पहली बार बोल रहे हैं तो बलिया के लोगों से वोट क्यों मांग रहे हैं? यह बलिया का अपमान है, बलिया में पैदा हुए हर व्यक्ति का अपमान है।
आइए बात करते हैं डम्पू जी से।
सुशील पांडे जी के प्रश्नों का।
हमारे मित्र कांजी पांडे जी ने जिन विषयों को रखा अभी, मैं बताना चाहूँगा कि बलिया की पहचान पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर जी की वजह से हुई और उसमें कहीं भी संदेह नहीं कि खोर समाजवादी थे, वो परिवारवादी नहीं थे। मरते दम तक उन्होंने अपने बेटे का परिचय नहीं कराया कि नीरज शेखर मेरा बेटा है, इसको चुनाव लड़ा के जिता देना। और नीरज शेखर जी अपने व्यक्तित्व के बल पर चुनाव में आए और चुनाव की लड़ाई लड़े और जीते भी। और सबसे बड़ी चीज़ रही कि उनके ऊपर इन सत्रह सालों में कोई एक उंगली नहीं उठा सकता है कि यह व्यक्ति भ्रष्टाचार कहीं किया हो या किसी के साथ गलत काम किया हो। और जो ये प्रश्न उठा रहे हैं, ये खुद अब समाजवादी पार्टी को घेर रहे हैं कि सत्रह साल में समाजवादी पार्टी के जब जब वो सांसद रहे तो इसका मतलब तो साफ जाहिर होता है कि उनके सरकार में नीरज शेखर जी काम करना चाहते थे, लेकिन उन लोग भ्रष्टाचार के भेंट चढ़ा दिया उनके सांसद निधि को और सब कुछ को। यही कारण है कि उनको दिखाई नहीं दे रहा है कि ये अपनी आलोचना खुद कर रहे हैं। आज भारतीय जनता पार्टी में आने पर उन्होंने स्वयं को कहा था कि वास्तव में ये दल दल है और इस दल में ईमानदारी से काम होता है। पहले मैं जिस दल में रहा उसमें बहुत भ्रष्टाचार होते थे और उसमें परिवारवाद और तमाम चीज़ें होती थी, इसलिए आज वो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हैं और इसमें निसंदेह कहीं नहीं, इसे 2014 से उठाकर देख लीजिए। और आने वाले समय में नीरज शेखर जी एक ईमानदार व्यक्तित्व हैं और आने वाले समय में उनके नेतृत्व में बलिया का बहुत चौमुखी विकास होने जा रहा है, वो भी आपको दिखाई देगा।
आम मतदाताओं से कुछ बात करेंगे, कुछ बात करना चाहता है? क्यों? किसी मुद्दे पर, विकास के मुद्दों पर कुछ कहेंगे आप? हाँ, कुछ नहीं कहेंगे? विकास के मुद्दे पर कोई बात करेगा? दोस्तों, तो आज का डिबेट जो रहा, <clears throat> समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता सुशील पांडे कांजी और भारतीय जनता पार्टी के पूर्व प्रत्याशी नगर पालिका परिषद अध्यक्ष पद के लिए संजीव कुमार डम्पू उस समय बलिया नगर की राजनीति में सक्रिय है। भारतीय जनता पार्टी में आप देखे होंगे कि नीरज शेखर के लिए वो जनसंपर्क भी कर रहे हैं। दोनों लोग के बीच आज हमारा रहा। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक लेते हैं जुड़े रहे हमसे Ballia Aajkal से। मैं रोशन जायसवाल, नमस्कार।